Friends, please like, share and subscribe my channel. Thank you so much. Our plant world, हमारा पौधों का संसार. Kids, आज हम लोग Science का Chapter 1st किस class का है? Class 1st की Science का Chapter 1st. Our plant world, हमारा पौधों का संसार. World मतलब क्या होता है? संसार. Plant मतलब क्या होता है? पौधे. ठीक है? तो आज हम लोग इस Chapter को पूरा Complete करेंगे Step by Step. और जानेंगे Plants क्या है? कौन-कौन से Plants है? कैसे Grow करते है? बहुत सारी चीज़े Plants के बारे में हम पढ़ने वाले हैं. ठीक है बच्चो? तो आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नह हैं. We see Plants all around us. They are of different and sizes. shapes and sizes. We see Plants all around us. हम अपने चारो तरफ पौधे देखते हैं. ठीक है? पेड़ पौधे हमारे चारो तरफ है. They are of different shape and size. वो उनका आकार. सेप मतलब क्या होता है? आकार. और उनका size यानि उनकी लंबाई, छोटाई जो भी होती है. यानि उनका आकार और उनकी जो size है. दोनों क्या होती है? अलग-अलग होती है. अलग-अलग small. कुछ पौधे बड़े हैं, कुछ पौधे छोटे से हैं. ठीक है? तो देखते हैं, big plants. सबसे पहले पढ़ेंगे big plants, यानि बड़े पौधों के बारे में. देखिए, याँ पे pictures आप लोग देखिए, जैसे apple tree हो गया, बनियान tree हो गया, गुल्मोहर tree हो गया, ये सब क्या है? big plants हैं, ठीक है? यानि बड़े पौधे. ठीक है? सम प्लांट्स आर big, tall and strong. कुछ पौधे बड़े होते हैं, लंबे होते हैं और मजबूत होते हैं, strong होते हैं, ठीक है? they have very, they are called trees और इन्हें हम कहते हैं पेड, यानि जो बड़े बड़े होते हैं, लंबे होते हैं, and strong, मजबूत होते हैं, उसे हम कहते हैं trees, ठीक है? they have very thick, hard and brown stem called trunk, उसमें क्या होते हैं? बहुती very thick, बहुती मोटा, मजबूत, और brown यानि भूरे कलर का उनका जो तना होता है, उसे हम कहते हैं trunk, ठीक है? जैसे, यहाँ पे देखें आप लोग, यह brown color का इनका जो stem है, यानि जो तना है, यह क्या है? बहुती hard है, बहुती मोटा है, और brown color का है, इसे हम क्या कहेंगे? trunk, ठीक है? trees, leaves for many years, जो पौधें हैं, वो कई सालों तक जीवित रहते हैं, मतलब पौधें की उमर क्या होती है, कई सालों तक होती है, लंबी होती है, ठीक है? अब देखेंगे small plants, यानि जो छोटे पौधे होते हैं, अभी हमने देखा big plants, अब हम देखेंगे small plants, ठीक है? small and busy plants are called subs, जो पौधे जाड़ी दार, छोटे होते हैं, जाड़ी दार होते हैं, उसे क्या कहते हैं? सबस, यानि जाड़ी कहते हैं, ठीक है? they have thin, brown and woody stems, उनका जो stem होता है, उनका जो तना होता है, वो क्या होता है? पतला होता है और brown color का होता है, ठीक है? subs live for a few years, जो subs है, यानि जो जाड़ी टाइप पौधे जो होते हैं, वो कुछ सालों तक जीवित रहते हैं, ठीक है? जैसे, ये देखिए आप लोग, रोज है, हिबिकस है, हीना है, ये सब पौधे क्या है? few years तक, यानि कुछ सालों तक जीवित रहते हैं, ठीक है? अब देखते हैं कि fun fact में क्या है? fact में क्या है? we use हीना to color our hair and to make designs on our hand, हीना का use हम कहते हैं, अपने बालों को color करने के लिए, ठीक है? और अपने हाथों पे design बनाने के लिए, हीना मेंदी का use होता है, ठीक है? ground leaves are called mehndi, और उसके जो पत्तिया होती है, ground leaves होती है, उसे हम कहते हैं, mehndi, ठीक है? अब चलिए आगे देखते हैं, some plants are smaller than subs and have soft green stems, they are called herbs, यानि कुछ पौधे, छोटे होते हैं, सबसे, यानि जो जाड़ीदार पौधे, यानि आपने ये जो plants देखे हैं, ये जो plants हैं, इनसे भी छोटे कुछ पौधे होते हैं, ठीक है? जो, जिनके जो stems होती है, वो green होती है, ठीक है? और बहुती soft होती है, यानि मुलायम होती है, ठीक है? they are called herbs, और ऐसे पौधों को हम क्या कहते हैं? herbs, यानि औसधी कहते हैं, जड़ी पूटी, औसधी, आपको पता है न? तो ऐसे पौधे कौन से यह है, जैसे देखे, तुलसी हो गया, मिंट हो गया, क्या है यह, कोडलेंडर, इनका क्या है, स्टेम ग्रीन है, और सॉप्ट है, ठीक है, तुलसी, लीफ्स, क्योर, कोल्ड एंड कफ, तुलसी की जो पतियां होती है, वो कफ हो जाता है, तो उसके इल उसमें फायदा करता है, ठीक है, तो यह सब क्या है, हर्पस हैं, यानि इनका मेडिकल में, यूज होटा है, ठीक है, आगे देखते हैं, सब प्लंट्स हैब वीक स्टेम, कुछ पौध हो कि जो स्टेम होती है, या नि जो तना होता है, वो बहुत ही वीक होता है, कमजोर होता है, they creep along the ground, वो क्या होता है, जैसे ये देखिए, मस्क मेलन हो गया, वाटर मेलन हो गया, इनके जो स्टेम है, वो क्या है, वीक है, ये क्या आगे देखते हैं Some other weak plants climb up trees and walls to grow कुछ और भी weak plants होतने हैं जो कि चड़ते हैं trees पे, पेड़ पे या wall पे ठीक है They are called climbers उन्हें हम कहते हैं climbers यानि चड़ने वाले पोदे ठीक है वो कौन से हैं यहाँ पे देखे grape wine ये भी weak है लेकिन ये क्या करता है पेड़ पे चड़ता है और walls पे चड़ता है चड़के grow करता है ठीक है और ऐसे पौदों को हम कहते हैं climbers ठीक है बच्चो I hope आप लोग को समझ में आ रहा है और अगर आप लोग को कहें कुछ भी problem हो आप comment box में मुझसे पूछ लीजेगा ठीक है Where do plants grow पौदे कहां grow करते है यानि पौदों की बृद्धी कहां होती है अब हम ये देखेंगे अब next आपकी heading क्या है Where do plants grow पौदे कहां grow करते है plants can grow both on land in water पौदे जमीन पे भी grow करते है और water में भी पानी में भी grow करते है ठीक है You see different plants growing in your garden along the roadside आपने देखा होगा कि अलग-अलग तरीके के पौदे grow करते हैं आपकी garden में roadside पे भी आपने कई तरीके के पौदे देखा होगा जो कि grow करते है ठीक है on hills and in forest jungle में भी और पहाडियों पे भी यानि plant अलग-अलग जगा पे grow करते हैं आप लोगों ने देखा होगा garden में roadside पे hills पे forest ठीक है अब सब plants like asoka trees and grasses grow in gardens of our houses and schools जैसे यहाँ पे picture देखे आप लोग यह है asoka tree और यह है grasses कुछ asoka के पेड़ और grasses यानि घास आपके हमारे जो garden होता है garden में और हमारे घर के garden में और school के garden में भी देखने के लिए मिलता है जैसे asoka tree हो गया और grasses हो गया ठीक है we can see some plants growing on the mountain side अब यह factorpedia में क्या है we can see some plants कुछ पहुदे हम देखते हैं जो की grow करते हैं mountain sides यानि पहाड़ों पे भी grow करते हैं their leaves are like needles और इनकी जो leaves होती है इनकी जो पतियां होती हो needles की तरह होती है यानि चुबने की जैसी होती है नुकीली होती है ठीक है अब देखते हैं some plants like lotus and water lily grow in ponds and lakes जैसे lotus हो गया, water lily हो गया यह कहाँ grow करता है ponds में, तलाब में और lakes में, जील में ठीक है बच्चो आपने देखा कि पौदे कहाँ कहाँ grow करते हैं what do plants need to grow अभी हमने देखा कि पौदे कहाँ कहाँ grow करते हैं hill, forest, ground, roadside, water सब में हमने देख लिया कि पौदे grow करते हैं अब पढ़ेंगे हम कि पौदे को किस चीज के जरूरत होती है grow करने में, बढ़ने में जैसे आप लोग बच्चे हैं हम लोग हैं, हमें क्या vitamin चाहिए होता है protein चरी, carbohydrate यह सब क्या होता है grow करने में help करता है मानों को, ठीक है बट, पौदे जो grow करते हैं उनको भी ती nutrition चाहिए ना उनको भी पोसक तत्तो चाहिए अब पौदों को कौन सी nutrition चाहिए वो देखेंगे हम, ठीक है plants need proper sunlight air, sufficient water and food to grow पौदों को क्या चाहिए होता है sunlight चाहिए होता है यानि सूरी का प्रकास चाहिए होता है air चाहिए होती है और water चाहिए होता है ठीक है and bhojan to grow grow करने के लिए sunlight, air, water and food पौदों को grow करने के लिए आवश्यक होता है ठीक है plants also need good soil to grow और पौदों को अच्छी मिट्टी भी चाहिए होती है grow करने के लिए ठीक है आगे देखते है आपका यह chapter खतम हो गया sorry अब देख लेते हैं जो factor video में last में हमने जो पूरे chapter में पढ़ा है उसका revision कर लेते हैं ठीक है big and strong plants are called trees बड़े और जो strong यानि जो मजबूत पौदे होते हैं उसे हम कहते हैं trees ठीक है small but strong plants called subs छोटे लेकिन मजबूत जो पौदे होते हैं उन्हें कहते हैं subs ठीक है यानि जाडिदार विक्च and small and weak are called hubs और छोटे और जो कमजोर stems वाले जो पौदे होते हैं हम कहते हैं hubs यानि औसधी युक्त plants ठीक है very thick hard and brown stem is called a trunk जो बहुती मोटा hard and brown color की stem होती है उसे हम कहते हैं trunk ठीक है creepers are plants which spread along the ground creepers क्या होते हैं लताय क्या होते हैं पौदे होते हैं जो की ground पे फैले होते हैं ठीक है climbers cannot grow straight on their own जो climbers यानि जो चड़ने वाले पौदे होते हैं जो ऐसे चड़ते हैं वो ऐसे क्या करते हैं grow straight on their own ये खुदी खुद से ये grow करते हैं ठीक है खुद से straight grow नहीं कर सकते जो climbers होते हैं देखिया, आप पौधे, किसी भी जो चड़ने वाले जो पौधे होते हैं, जैसे ये था, ग्रेप्स का है पौधा, वो अपने हिसाब से, अगर किसी पेड़ को हलका सा उस पर टचू, वो अपने हिसाब से उस पर चड़ने लगेगा, ठीक है? अगर थोड़ा सा भी सपोर्ट मिले तो वो चड़ जाता है, चड़ के ग्रो करता है, वो आपका चैप्टर हुआ खतम, अगर आप लोगों को इसमें कुछ समझ में नहीं आया है, तो आप लोग मुसे पूछ लीजएगा, और माई डियर चिल्डरेन, आप लोग इस वीडियो अगर अच्छे से समझ में आ जाएगा, और अगर आप लोगों कोई दिक्कत आती है, आप लोग मुसे पूछ सकते हैं, है ना बच्चो, तो अगर चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लीजए, आपका कम्प्लीट साइन्स कम्प्ली देख सकते हैं, ठीक है, और आज साइन्स की भी क्लास से स्टार्ट होगी, अब डेली आपको साइन्स की एक क्लास मिलेगी, और कम्प्यूटर की अलड़ी चल रही है, तो उसे भी आप लोग पढ़ लीजेगा, ठीक है, मेरे चैनल पे आप लोगो कम्प्यूटर और साइन् क्लास से में आपकी लोगी, कम्प्यूटर और साइन्स आपको पूरा कम्प्लीट होगा, ठीक है बच्चों, थैंक यू सो मुच फॉर लिस्निंग में, बी हैपी, स्टे हेल्दी, बाबाई, हैव गुड देग,